नमस्कार स्पोर्ट सड्डा में अभी की बड़ी खबर आपके सामने हारने के बाद भी वर्ल्ड टेस्ट चेंपेंशिप के फाइनल में पहुँचेगा भारत बस चलनी होगी ये शातिर चाल इन दौर में खेला जा रहा ये तीसरा टेस्ट वर्ल्ड टेस्ट चेंपेंशिप फाइनल में पहुचने के लिहाज से काफी एहम है टीम इंडिया अगर मैच जीत जाती है तो फाइनल में पहुच जाएगी मगर हार उसका इंतिजार बढ़ा सकता है इतना ही नहीं एहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में होने वाला आकरी टेस्ट करो या मरो का हो जाएगा अगर भारत वहाँ जीत भी जाता है या मैच ड्रॉ भी हो जाता है तो न्यूजलेंड स्रिलंका सीरिस के नतीजे पर निर्भर रहना होगा तब उमीद करनी होगी कि न्यूजलेंड अपने घर पर श्रिलंका को दो मेंसे कम से कम एक भी मैच हरा दे कंगारू टीम वर्ल्ट एस चेंपेंशिप का फाइनल लगभा क्वालिफाई कर चुकी है अब उसे भारत के खिलाब दो मेंसे एक ड्रॉ भी आगे बढ़ा देगा कहने का मतलब है कि उस्टेलिया शून्य तीन या एक तीन से बॉडर दावस का ट्रॉफी हारने से भी फाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाएगा अगर उस्टेलिया दोनों में छाड़ जाता है तो फिर उसे भी श्रिलंका के न्यूजलेंड दोरे पर नजर रखनी होगी तब उमीद करनी होगी कि श्रिलंका न्यूजलेंड को दो सूनने से ना हरा दे वैसे इसकी उमीद कम ही है अगर ऐसा नहीं हुआ तो वर्ल्टेस चेंपेंशिप का फाइनल साथ जून से भारत उस्टेलिया के बीच लंदन के ओवल पर ही खेला जाएगा